जहां जहां बीजेपी की सरकार ऐसा लग रहा है कि मुसल्मान एक खुली जेल में जिंदगी गुजार रहा है डांडिया में मुसल्मान जाकर फत्तर फेके रोट पर लाके उनको पीटा जाता है यह हमारी जहन की खीमत है एक रोट के कुट्टे की इज़त है बुसल्मान की इज़त नहीं है मैं हुसानिय अद्रिसी आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स M.I.M के प्रमूग असदुद्धी 9.C किसी ना किसी मामले को लेकर सुर्खियों में रहते है अब इसी बीच ओवेसी ने भारत में मुसल्मानों की हालत पर कुछ बयान दिया है उन्होंने एक कार्य क्रम में देश में चल रहे मसलों पर चर्चा करते हुए देश के मुसल्मानों की स्तिथी भी जाहिर की है उन्होंने कहा कि रोड पे चर्टे हुए कुट्टे की भी इज़त है लेकिन मुसल्मानों की नहीं मुसल्मानों को लगातार सियासी हीतों के नाम पर निशाना बनाया जाता है सर्वे के नाम पर हमारे मदर्सों पर प्रहार किया जा रहा है आगे कहा कि देश में हर मुसल्मानों पर अत्याचार हो रहा है एक ऐसा मामला सामने आया था जिसमें कुछ मुसलिम नौ जवानों ने लोगों पर पत्थर फेके थे लेकिन पुलिस ने उन्हें खंबे से बान कर 20 सड़क पर डंडे से पीटा जब ये सब हो रहा था तो सरकार ने कोई लीगली एक्शन क्यों नहीं लिया अगर वो गर्ती कर रहे थे तो उन्हें पुलिस टेशन लेकर जाते लेकिन पुलिस अधिकारियों ने ऐसा नहीं किया इस बात से नाराज की जताते हुए ओवेसी ने आगे और क्या कहा है सुनिये क्या हो रहा है हमारे देश में उत्तर परदेश में जहां जहां बीजेपी की सरकार ऐसा लग रहा है कि मुसल्मान एक खुली जेल में जिंदगी गुजार रहा है खुली जेल में जिंदगी गुजार रहा है मदरसे को डेमालिश कर दो गुजरात में क्या हुआ बताईए गुजरात में ये कहा गया कि डांडिया में मुसल्मान जाकर फट्तर फेके तुमाहा की पॉलिस ने मुसल्मान नौजवानों को पकड़ा बीच चौरेस्टे पर लाए एक पॉल से बांद कर पूरा मजमा खड़ावा है खरीब तीन सो चार सो लोग बैठे हुए हैं इंतिजार में बैठे हैं और जैसे पॉलिस वाला एक मुसल्मान के पीट पर लट मारता है नारे लगा रहे हैं नारे लगा रहे रोट पर लाके उनको पीटा जाता है यह हमारी इज़त है यह हमारी जहन की खीमत है बोलिए भारत के पदान मंत्री मूँ तो खोलिए कि क्या आप गुजराद से आप आते हैं आपके पर देश में जहां पर आप मुख्य मंत्री थे वजीर आला थे एक मुसल्मान बच्चों को रोट पर लाकर पॉलिस वाले क्या मेरी इज़त नहीं है वीडियो ग्राफी की जाती है लट से मारा जा रहा है पीटा जा रहा है क्यूं कोट को रखे कोट को बन कर दो आप क्यूं पॉलिस को रखे पॉलिस को भी खतम कर दो जब आप हमको रोट पर लाकर मार रहे हमारी बेज़ती कर रहे और पूरे मज लेते हैं क्योंके मार पढ़ रही है तो मसल्मान को तुमको तो नहीं पढ़ रही है ना मगर जब गुजराद का इलेक्शन आएगा तो जब सब मुझ खोल के बोलेंगे ओवेसी कोर्ट मत दो असद से दूर रहो अरे तुम दूर हो सकते हो मगर मैं इस मिलत의 मजल्माथ से कभी दूर ओने वाला नही हूँ जिस किसी पर जल्म होगा मैं उसके करीब रहूंगा इंशालिला हो ताला कीमी इमां इसे हैं के गुल्मों का खुलाम इनके गुल्मों के पैरों की धूल भी नहीं हो मैं जालिम का साथ नहीं दे सकता मैं लडूंगा जब तक जिन्दगी अल्ला बाकी रखेगा ये कोई जुम है ये कि इस तरह का परता हो कि रोट पर लाकर लटों से मारा जा रहा है ये भारत की जमूरियत है भारत का सम्मीदान है भारत का सेकुलरिजम है रूल अफ ला है फं तुम लोट पर लाकर सरे बजार मुझे पीटते हो मगर मारने वालो मारो याद रखो तुम हज़ते बिलाल को नहीं जानते हज़ते बिलाल को भी मक्के की सरजमीन पर उस वक्त के तुमारी तरह जालिम लोग हज़ते बिलाल के पीट पर गरम गरम फत्तर रख देते थे और मगर हम मगर हम तुम्हारे तेरे जल्म का जवाब जल्म से नहीं करेंगे हम जल्म का जवाब जल्म से नहीं करेंगे तुम्हारे पास सत्ता है तुम्हारे पास ताकत है तुम ताकत में डूब कर जालिम बन चुके हो तुम्हारे पास अगर सत्ता होती तो तुम इनसाफ करते अगर वो बच्चे फट्तर फेके तो तुम उनको जेल में डालते कोट में केस चलाते मगर नहीं पहले पॉली स्टेशन ले जाकर तुम मारते थे तो तुम्हारा दिल नहीं भरा अब तुम ने कहा के नहीं अब हम रोट पे मारेंगे मुलाओं को हम इन मुलाओं को रोट पे मारेंगे इनकी बेज़ती करेंगे और सारी दुनिया को बताएंगे देखो 133 कोड के भारत देश में जिसमें 20 कोड मुसलमान बनते हैं अब फैसला आपको करना है कि आप क्या करेंगे कैसा इसका जवाब देंगे मैं आपसे एक ही बात कह रहा हूँ तशद्द का जवाब तशद्द से नहीं होगा वाइलेंस का जवाब वाइलेंस से नहीं जलुम का जवाब जलुम से नहीं ظلم کا جواب اتحاد سے ظلم کا جواب سیاسی طاقت سے ظلم کا جواب جمہوریت کو مضبوط کر کے ظلم کا جواب برول افلاو کو مضبوط کر کے اور ظلم دیکھ کر اپنے حوصلوں کو پسٹ ہونے مت دو حضرت بلال کو یاد رکھو حضرت امبار بن یاسر کی خوربانی کو یاد رکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابزادی کی خوربانی کو یاد رکھو حاملہ تھی حبار بن اسوت اوڈ پر تھی ہماری شہزادی مہرا حمل ساکت ہو گیا اس کے بعد انتقال کر گئی